Dosto आज मैं आपको बताने वाला हूं कि आप अपने Mobile का ये जो कैमरा आप देख रहे हैं इसका जो सेंसर है उसको कैसे ऑफ कर सकते हैं, यानी कि Mobile का कैमरा कैसे बंद कर सकते हैं। दोस्तों कोई भी व्यक्ति आपसे Mobile ले जाता है और आपसे फ़ोटो खींचने की कोशिश करता है आपके Mobile से, तो दोस्तों आप चाहते हैं कि आप उसको Mobile देना नहीं चाहते या फिर आप चाहते हैं कि वो मेरे Mobile से फ़ोटो ना लें, तो आपको बस एक ट्रिक बताने वाला हूँ जिससे आपका कैमरा बंद हो जाएगा और आप उससे बोल सकते हैं कि भाई मेरे Mobile का कैमरा तो ख़राब हो चुका है या बंद हो चुका है, आप इस Mobile को मत ले जाओ। तो दोस्तों आज मैं आपको बताऊंगा Mobile के कैमरे का जो सेंसर है उसको आप कैसे ऑफ कर सकते हैं, कैसे बंद कर सकते हैं, जिससे कोई भी व्यक्ति आपके Mobile को यूज ना कर सके, यानी कि आपके Mobile के कैमरे को यूज ना कर सके। तो दोस्तों इसके लिए क्या करना है, सबसे पहले वीडियो लाइक करके कमेंट बॉक्स में कैमरा लिख दीजिए और दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर प्रेस कर दीजिए। अब दोस्तों आपको आपके Mobile की जो सेटिंग्स का ऑप्शन है, ऐप है, इस पर जाना है, तो हम इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद में यहाँ पर इस टाइप का इंटरफेस दिखाई देगा, तो हम नीचे स्क्रॉल करेंगे। स्क्रॉल करने के बाद में नीचे अबाउट फ़ोन में जाएंगे। यहाँ पे जाने के बाद में आपको यहाँ पर सॉफ्टवेयर इंफॉर्मेशन दिखेगा, तो हम इस पर क्लिक कर देंगे। हम इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको बिल्ड नंबर दिखेगा, तो हम इस पर सात बार ऐसे प्रेस कर देंगे, सात बार। अब दोस्तों यहाँ पर डेवलपर ऑप्शन आ जाएगा, तो हम बैक में चले जाएंगे। बैक में जाने के बाद फिर बैक में जाएंगे। अब दोस्तों यहाँ पर आप देखेंगे सिस्टम्स का ऑप्शन दिखेगा, तो हम इसमें क्लिक कर देंगे। दोस्तों हर Mobile में किसी में डेवलपर ऑप्शन नीचे ही मिल जाता है, जैसे कि यहाँ पे हम जाएंगे तो अबाउट फ़ोन के नीचे सबसे नीचे मिल जाएगा, किसी Mobile में सिस्टम में मिलता है, तो आप सर्च कर सकते हैं। और यदि आपको कहीं नहीं मिलता है तो आप यहाँ पे सर्च कर लीजिएगा, यहाँ पे जाइएगा और यहाँ पे आप ऐसे डेवलपर ऑप्शंस, ऐसे डेवलपर ऑप्शंस आ जाएगा, तो इस पे आपको क्लिक कर देना है। तो मैंने यहाँ से डायरेक्ट कर दिया है, तो हम डेवलपर ऑप्शंस पे क्लिक कर देंगे। अब नीचे जाएंगे दोस्तों, नीचे जाएंगे तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखेगा क्विक सेटिंग्स डेवलपर टाइल्स, तो हम इस पर क्लिक कर देंगे। क्लिक करने के बाद में दोस्तों यहाँ पर आपको काफ़ी सारे ऑप्शंस देखने को मिलेंगे, आप देख सकते हैं। तो यहाँ पे आपको सेंसर्स ऑफ का ऑप्शन दिखेगा, इस पर हम क्लिक कर देंगे। इससे पहले मैं दोस्तों आपको बता देता हूँ, यहाँ पे आप देखेंगे कैमरा हमारा यहाँ पे चालू है, आप देख सकते हैं। दोस्तों यहाँ पे आप हम फ्रंट कैमरा चालू कर लेते हैं, तो यहाँ पे आप फ्रंट कैमरा देखेंगे तो यहाँ से फ्रंट कैमरा भी ऑन है, तो हम यहाँ से फ्रंट इसको अब ऑफ कर देंगे यहाँ पे। तो यहाँ से ये कैमरा चालू है, मैंने आपको दिखा दिया। अब यहाँ पे हम क्या करेंगे, यहाँ पे इसको सेंसर ऑफ कर देंगे इस तरीके से। यहाँ सेंसर ऑफ कर दिया। अब हम नोटिफिकेशन में जाएंगे, यहाँ पे जाने के बाद में ये ऑप्शन आ जाएगा दोस्तों सेंसर्स ऑफ का, तो हम इसको यहाँ से ऑन कर देंगे इस तरीके से। दोस्तों यहाँ पे ऑन करना पड़ेगा। अब यहाँ पे ऑन करने के बाद में यहाँ पे आपको अब कैमरे पे क्लिक करना है। यहाँ पे कैमरे पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे इस टाइप से बताएगा the camera permission is restricted and unavailable. तो दोस्तों यहाँ से ये कैमरा चालू ही नहीं होगा। तो इस तरीके से आप अपने Mobile के कैमरे को बंद कर सकते हैं, ऑफ कर सकते हैं। यहाँ पर कोई भी आपके Mobile के कैमरे को यूज नहीं कर सकेगा।